Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel and PadhRe-IIT JAM app पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। तो हम डिस्कस कर रहे थे previous year questions of csir NET and topic discuss कर रहे थे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री। तो ये हमारा कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का पार्ट नंबर थ्री होगा। इससे पहले हम दो पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, पार्ट वन एंड पार्ट टू। अगर अभी तक वो आपने नहीं देखे तो उनको जरूर देख लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उनका लिंक मिल जाएगा। वहां पे मैंने आपका जो लास्ट एग्जाम हुआ था नेट का, that is, uh, जो कि नवंबर बाईस में हुआ था, उससे लेके एंड आपका दिसंबर अठारह तक के सारे क्वेश्चन वहां पे डिस्कस किए हैं पार्ट वन एंड पार्ट टू में। ये हमारा पार्ट नंबर थ्री है, इसमें हम डिस्कस करेंगे जून दो हज़ार अठारह से स्टार्ट करेंगे एंड जून दो हज़ार सोलह तक के क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे पार्ट थ्री में। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही सकते हैं, साथ के साथ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं, जिसका, जिसके लिए आप सर्च कीजिएगा csir Chem, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आप हमारी ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए, फ्यूचर में आपको यहाँ पे csir NET और GATE के लिए आपको जरूर कंटेंट देखने को मिलेगा। ऐप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये हमारे दो कॉन्टैक्ट नंबर है अगर आपको कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं भाई, जून अठारह का हमने स्टार्ट कर दिया है। Total degeneracy of the ground state of ground term है ना, कोबाल्ट प्लस टू एंड आपका यहाँ पे हाई स्पिन की बात कर रहा है ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री के लिए। अगर हम बात करते हैं कोबाल्ट प्लस टू की, तो कोबाल्ट प्लस टू का मतलब होता है डी सेवन, और डी सेवन आपने हाई स्पिन बनाना है। इसके लिए आपको नंबर ऑफ माइक्रो स्टेट निकालने हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आपका ग्राउंड टर्म निकाल लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तभी तो हाई स्पिन बनेगा। ये प्लस टू हो गया, ये प्लस वन हो गया, ये जीरो, ये माइनस वन होता है, ये माइनस टू। तो कैपिटल एल की वैल्यू अगर आप निकालोगे two into two four plus two six और माइनस थ्री करोगे तो थ्री आ गया। कैपिटल एल की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री। स्मॉल एस यानी कि स्पिन क्वांटम नंबर, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उसका वन बाई टू कर दिया करो, स्पिन क्वांटम नंबर आ जाएगा, that is three by two. ठीक है, अब स्पिन मल्टीप्लिसिटी निकालोगे तो कैसे निकालते हैं, टू एस प्लस वन। कैसे निकालते हैं, टू एस प्लस वन। तो यहां से जब आप टू एस प्लस वन से निकालेंगे तो आपकी जो स्पिन मल्टीप्लिसिटी है वो फोर आ जाएगी। तो हमारे पास अगर कोई यानी कि टर्म क्या आ गई हमारे पास, इसके लिए हम एफ यूज करते हैं, एफ। तो हमारी जो टर्म आ गई that is four F, क्या आ गई, फोर एफ। अब इससे आपको माइक्रोस्टेट निकालना तो बड़ा आसान होता है भाई। इससे माइक्रोस्टेट कैसे निकालेंगे, हमारे पास फार्मूला क्या होता है, अगर आपके पास कोई गिवन टर्म है और उससे आपको नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट या टोटल डीजनरेसी निकालनी है तो कैसे निकालते हैं, उसके लिए फॉर्मूला होता है स्पिन मल्टीप्लिसिटी इनटू में two L plus one, into में टू एल प्लस वन। तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी आपको यहाँ शो हो रही है कि फोर है, फोर है एंड एल की वैल्यू आपको कितनी शो हो रही है यहाँ पे टू का कर देंगे, ये रहा इस प्रकार से। और जब हम इसको सोल्व करेंगे तो twenty eight is the correct answer.
क्या आ जाएगा आपका? 28 is the correct answer. तो मेरे हिसाब से बिल्कुल सिंपल कहानी थी, कोई इसमें ज्यादा कंफ्यूजन आपको होना नहीं चाहिए। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आ जाएगा आपका सी। ये फार्मूले के ऊपर पहले भी क्वेश्चन आ चुके हैं, मैं पहले भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन करवा चुका हूं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं स्टूडेंट। ये कह रहा है कि high spin complex of a three D metal ion जिसकी मैग्नेटिक मोमेंट इतनी आ रही हो, जिसकी मैग्नेटिक मोमेंट इतनी, किसी की अगर मैग्नेटिक मोमेंट इतनी है इसका मीनिंग क्या होता है? और इन ऑक्टाहेड्रल की बात कर रहा है ये, पहले ऑक्टाहेड्रल कोऑर्डिनेशन इन्वायरमेंट, तो यहां से ये पता लग रहा है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, किसी की मैग्नेटिक मोमेंट अगर 2.9 है तो वहां पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहे होंगे ऑक्टाहेड्रल में, ये बात समझ में आई। वही कह रहा है जब आप टेट्राहेड्रल इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो इसकी मैग्नेटिक मोमेंट इतनी होती है, कहने का मतलब चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए होंगे। तो बताओ कि वो कौन है ऐसा आयन। देखो यहाँ पे सबसे पहले बात करें तो कोबाल्ट हो गया प्लस, कोबाल्ट प्लस थ्री का मतलब होता है डी सिक्स। अगर आप इसको हाई स्पिन बनाओगे, क्योंकि यहाँ पे वर्ड यूज किया गया हाई स्पिन, तो यहाँ पे हाई स्पिन बनाने से चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे ऑक्टाहेड्रल में, है ना, ये रहा चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अगर चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो मैग्नेटिक मोमेंट इतनी नहीं हो सकती है, तो हटा देते हैं, ये तो आंसर पॉसिबल नहीं है। निकल प्लस टू की अगर आप बात करोगे, निकल प्लस टू का मतलब होता है डी एट, यहाँ पे आपको जरूर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखते हैं। अगर यहाँ पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो इसकी मैग्नेटिक मोमेंट हो सकती है इतनी। और वहीं पे अगर आप टेट्राहेड्रल के केस की बात करेंगे तो यहाँ पे टेट्राहेड्रल इन्वायरमेंट में आप सभी को पता है कुछ ऐसे कहानी होती है। यहाँ पे एक दो तीन चार पांच छह सात और एक आठ, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे भी दो आ रहे हैं, बट यहाँ पे क्या हुआ होगा, यहाँ पे टी टू जी अनसिमेट्रिकल कुछ न कुछ ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन ऐड हो गई होगी, उसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है, इसलिए वैल्यू ज्यादा आई है। लेकिन ये देखो, अगर आपको टेट्रा से नहीं देखना है, इसको सिर्फ ओक्टा से देख लो। ओक्टा में देखो ये कॉपर प्लस टू है, कॉपर प्लस टू के पास तो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये भी पॉसिबल नहीं होगा। Cobalt plus two D seven होता है, और डी सेवन जब हाई, हाई स्पिन बनाएंगे आप, है ना, यहां से इस चीज को नोट कीजिएगा, जब आप डी सेवन हाई स्पिन बनाएंगे तब भी आपको दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं देखने को मिलेंगे। ये पांच, उसके बाद छह और उसके बाद तब भी तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो सिर्फ निकल ही ऐसा एक कॉम्प्लेक्स है जिसका हाई स्पिन होने के बाद, ये हालांकि हाई स्पिन लो स्पिन का कोई कंसेप्ट होता नहीं है, यहाँ पे आपको दो ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे, इसलिए इसकी मैग्नेटिक मोमेंट इतनी है। और इसकी मैग्नेटिक मोमेंट यहाँ पे ज्यादा होने का रीजन आप बोल सकते हैं ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन भी होगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे टी टू जी अनसिमेट्रिकल आपको नजर आ रहा है। तो B is the correct answer, इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा बी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एक आपको दे रखा है K two C R two O four A और एक दे रखा K two M O O four, ये रहा। बताओ कि क्या है यहाँ पे, इनमें जो है इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा, क्या यहाँ पे डीडी ट्रांजिशन पॉसिबल है? बिल्कुल भी यहाँ पे कोई डीडी ट्रांजिशन नहीं होता। क्या यहाँ पे एमएलसीटी होता है? बिल्कुल भी नहीं होता। देखो अगर आप यहाँ से निकालेंगे तो C R two O four two negative है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो क्रोमियम आपका प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। किसमें होता है भाई आपका?
टू एक्स माइनस में एट एंड ये माइनस टू हो गया, ये वहां पे जाएगा तो यहाँ पे क्रोमियम प्लस थ्री में नजर आ रहा है, ठीक है। हालांकि ये सब आपको पढ़ाया जाता है कि यहाँ पे पॉसिबिलिटी होती है किसकी, एलएमसीटी की पॉसिबिलिटी होती है, किसकी, ligand to metal charge transfer यहाँ पे पॉसिबल होता है। तो दोनों में ही क्या होगा, यहाँ पे भी एलएमसीटी नजर आ रहा है और यहाँ पे भी एलएमसीटी नजर आ रहा है। बट अब आप सभी को पता है, ये देखिए जब भी आप क्या जाते हैं, जब भी एक आपके पास थ्री डी की मेटल है, क्रोमियम यहाँ पे थ्री डी की मेटल है, मोलिब्डेनम की बात करोगे तो फोर डी की मेटल है, तो जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे जो गैप होता है एनर्जी बढ़ती है। अगर एनर्जी बढ़ेगी तो लैम्डा डिक्रीज करेगा, एनर्जी बढ़ेगी तो लैम्डा डिक्रीज करेगा, इसीलिए फर्स्ट का लैम्डा मैक्सिमम होता है, इसका लैम्डा मैक्सिमम होगा और इसका कम रहा होगा। तो जो लैम्डा मैक्सिमम वो ए के लिए कम होगा क्या, बी की ज्यादा होगी? बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का, सी। यहाँ पे ए की वेवलेंथ ज्यादा होगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एनर्जी कम होती है लिगेंड एंड मेटल के बीच में, यहाँ पे एनर्जी गैप ज्यादा होता है लिगेंड एंड मेटल के बीच में, इस वजह से एनर्जी यहाँ पे कम है और जहां पे एनर्जी कम होती है वहां पे वेवलेंथ ज्यादा होती है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा स्टूडेंट, यहाँ पे आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट अबाउट सिस्प्लैटिन। क्या होता है भाई सिस्प्लैटिन? तो ये देखिए, ये आपका पीटी हो गया, यहाँ पे क्लोरीन, यहाँ पे क्लोरीन, यहाँ पे अमोनिया, यहाँ पे अमोनिया, है ना। ये क्या, ये सिस्प्लैटिन होता है? हम कहेंगे जी यस, ये होता है सिस्प्लैटिन, एंटी कैंसर ड्रग के तौर पे इसका यूज किया जाता है। क्या इसको इससे बनाया जाता है क्या? हम कहेंगे यस, बिल्कुल बनाया जाता है भाई। अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि सिस्प्लैटिन बनता कैसे है, सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, पीटीसीएल फोर है, पीटीसीएल फोर है, इसके ऊपर टू नेगेटिव चार्ज नहीं देखेंगे। सबसे पहले आपने एक अमो, एक मोल अमोनिया के साथ रिएक्शन करवाई, तो जैसे रिएक्शन करवाई, एक अमोनिया को तो कहीं पे भी लगा दो, जहां पे भी आपकी मर्जी हो वहां पे लगा दो। उसके बाद अब देखिए दो पॉसिबिलिटी है आपके पास यहाँ पे। एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आप अमोनिया के सामने वाला क्लोरीन हटा दें, और दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि क्लोरीन के सामने वाला क्लोरीन हटा दें। अब किसको हटाया जाता है? उसको हटाया जाता है जिसकी ट्रांस इफेक्ट की वैल्यू ज्यादा होती है। और अगर आप मुझसे पूछोगे, एक मेरे पास सीएल नेगेटिव है और एक पास मेरे पास अमोनिया है, किसकी ट्रांस इफेक्ट की वैल्यू ज्यादा होती है? तो पक्का क्लोरीन की होती है। इसके लिए मैं ट्रिक बत-, बता चुका हूं भाई आपको, याद हो तो, कान को नो पर ऐसे हाँ, मैं पागल नहीं, आई भर कर, कर का मतलब क्लोरीन, आई भर कर पी, उसके बाद क्या था, नहीं फिर ओ वाटर, है ना, तो अमोनिया से ज्यादा होती है, इसलिए इस वाले क्लोरीन को हटाएंगे जो क्लोरीन के सामने वाला है, क्योंकि उसके ट्रांस इफेक्ट की वैल्यू ज्यादा है। और जब आप दूसरा अमोनिया ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा ये वाला प्रोडक्ट, और यही होता आपका सिस्प्लैटिन, यही होता है आपका Cisplatin. Hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो पहली बात तो ये बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि बिल्कुल सही है जी, यहीं से आपका बनता है। उसके बाद क्या इससे बनाया जाता है क्या? नहीं, इससे तो नहीं बनाते हैं यहाँ पे। In the in in its preparation the observed trans effect for chlorine is greater than ammonia, बिल्कुल सही है। और जब भी वो सिस बनता है, जब भी वो सिस बनता है तो ये स्टेटमेंट भी सही है। In the blood it stays in equilibrium with this, बिल्कुल ये भी बिल्कुल करेक्ट है भाई, यहाँ पे ये भी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट होती है। हाँ, यहाँ पे अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूं, यहाँ पे जब एक क्लोरीन है, अगर आप इसकी रिएक्शन करवा देते हैं वाटर के साथ, अगर आप इसकी रिएक्शन वाटर के साथ करवा देते हैं तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, एक क्लोरीन हटेगा एंड वहां पे क्या लग जाएगा, आपका वाटर लग जाएगा। एक क्लोरीन हटेगा और यहाँ पे आपका वाटर लग जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि ये इक्विलिब्रियम में कुछ इस प्रकार से एग्जिस्ट करता है, ये बिल्कुल सही है। उसके बाद देखो पी आर एस तो आ ही गया और पी आर एस हमारा आंसर भी है। देखो पी आर एस तो यहाँ पे भी है, अभी टी होगा या नहीं होगा, तो टी यहाँ पे नहीं होता, क्यों मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा आपका first. In DNA strand it's bind to two adjacent cytosine base, cytosine से ये बेस से आप ये नहीं ऐड होता भाई, उसके साथ ये बेड नहीं होता, ये ग्वानिन के साथ बैंड होता है, ग्वानिन के साथ। तो ये आपका करेक्ट आंसर नहीं आएगा इस क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा option number first, option number first. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिएक्शन मैकेनिज्म से था एंड यहाँ पे कोई भी आंसर करेक्ट नहीं था, इस क्वेश्चन का कोई भी आंसर करेक्ट नहीं था। सबसे पहले यहाँ पे बोला गया रिएक्शन मैकेनिज्म से रिलेटेड है, consider the statement PS regarding one two three, पहला दूसरा तीन यहाँ पे दी। Marcus equation is applicable to first and second, तो मार्कस इक्वेशन को हम कहाँ पे अप्लाई करते हैं, क्रॉस आउटर स्फीयर मैकेनिज्म, जहां पे क्रॉस हो एंड उसके बाद आउटर स्फीयर मैकेनिज्म जहां पे होता है, क्रॉस आउटर स्फीयर मैकेनिज्म में हम इसको अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो अगर आप पहले वाले रिएक्शन को ध्यान से देख रहे हो, this is related to inner sphere mechanism, अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा यहाँ पे। ये इनर, पहली बात तो यहाँ पे इनर स्फीयर क्रॉस जरूर नजर आ रही है, but this is related to inner sphere mechanism without ligand transfer. अभी इसको डिस्कस करेंगे कैसे होता है, क्या कहानी होती है, देखेंगे अभी। तो इसका मतलब ये है फर्स्ट इनर स्फीयर मैकेनिज्म से जाएगी, ठीक है। सेकंड वाली तो आपका सेल्फ एक्सचेंज है, यहाँ पे भी कोबाल्ट है, यहाँ पे भी कोबाल्ट है। अगर सेल्फ एक्सचेंज है तो इसके ऊपर तो वैसे ही अप्लाई नहीं कर, कर सकते मार्कस इक्वेशन, मतलब पहली स्टेटमेंट पी करेक्ट नहीं है। मार्कस इक्वेशन क्या आप सेकंड पे अप्लाई कर सकते हैं, मैंने आपको बताया second is your self exchange transfer, तो यहां तो वैसे ही अप्लाई नहीं होगी क्योंकि वो क्रॉस पे अप्लाई होती है। Equation first and second are inner sphere mechanism, ये इनर स्फीयर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर है क्या? पहला तो इनर स्फीयर ट्रांसफर जरूर है, मैकेनिज्म होगा वहां पे, बट ये वाला जो आप देख रहे हैं this is outer, ये आउटर स्फीयर मैकेनिज्म के थ्रू जाएगी सेकंड वाली, तो इसलिए नहीं आया। इसमें सिर्फ और सिर्फ एस स्टेटमेंट करेक्ट है।
इसमें सिर्फ और सिर्फ एस स्टेटमेंट करेक्ट है कि first and third involve inner sphere electron transfer. Yes, ये तो साफ साफ आपको नजर ही आ रहा है कि पहले एफ यहाँ पे था और अब एफ आपका यहाँ पे चला गया। ये तो लिगेंड ट्रांसफर है, इनर स्फीयर मैकेनिज्म में जो लिगेंड ट्रांसफर होता है वो वाली कहानी है। तो ये तो पक्का इनर स्फीयर नजर आ रही है थर्ड तो, और फर्स्ट भी इनर स्फीयर होती है, अभी मैं एक्सप्लेन करता हूं। अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एस स्टेटमेंट करेक्ट है और कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, इसलिए नन ऑफ इनमें से कोई भी आंसर करेक्ट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एस स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। अब ऑप्शन ए को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए, in some reactions electron transfer में take place through both OSM भी हो सकता है, आउटर स्फीयर मैकेनिज्म भी हो सकता है and ISM inner sphere mechanism भी हो सकता है। In these electron transfer occur by ISM without transfer of ligand, तो लिगेंड का ट्रांसफर देखने को नहीं मिलेगा। In these reaction bridge ligand stabilize in the original original complex more as compare to this. ये देखो, ये सेम वही एग्जांपल है, यहाँ पे ये रिडक्टेंट के तौर पे काम कर रहा है, इन दोनों की रिएक्शन करवाई, ये F E C N six था, ये भी सिक्स ही रह रहा है एंड यहाँ पे ये आपका फाइव आ रहा है, मैकेनिज्म यहाँ पे इसका दे रखा है। तो ये जो रिएक्शन है ये आपका इनर स्फीयर मैकेनिज्म के थ्रू जाती है, इसीलिए आप ध्यान से देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखिएगा, इसीलिए मैंने बोला कि वहां पे इनर स्फीयर मैकेनिज्म का केस है, वो आउटर का केस नहीं है। होप कि आपको क्लियर हो गई होगी इस क्वेश्चन में, सिर्फ और सिर्फ एस स्टेटमेंट करेक्ट थी, इसलिए इनमें से कोई भी आंसर करेक्ट यहाँ पे नहीं आएगा, इनमें से कोई भी आंसर करेक्ट यहाँ पे नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट। ये जून अठारह के क्वेश्चंस आ गए भाई। एक क्रोमियम प्लस टू है is easier oxidise than vanadium plus two in the gaseous form. ये कह रहा भाई एक तो आपका ये हो गया क्रोमियम प्लस टू, क्या ये आपका इसका इजीली ऑक्सीडाइज हो जाएगा क्या ये क्रोमियम प्लस थ्री में? और वहीं पे जो वेनेडियम होता है वेनेडियम प्लस टू एक इलेक्ट्रॉन को गेन करके वो किसमें जाता है वेनेडियम प्लस थ्री में। तो ये देखा जाता है कि जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज डिक्रीज करता है, और जब साइज डिक्रीज करता है तो आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है। ये एक्सपेरिमेंटली देखा गया कि यहां से ये वाला जो प्रोसेस है आपका, यहाँ पे इनकी जो आयोनाइजेशन एनर्जी होती है वो ज्यादा होती है, आप ऐसा बोल सकते हैं। थोड़ा सा इसको आयोनाइजेशन एनर्जी से रिलेट करके बताया जा सकता है। तो यहाँ पे इतना आसान, अ, पॉसिबल नहीं होता। ये मैंने कुछ गड़बड़ कर दी ना, यहाँ पे, यहाँ पे गड़बड़ ऐसे कर दी कि ये यहाँ जाएगा और यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलेगा। तो यहाँ पे जो इसकी आयनाइजेशन एनर्जी होती है ना क्रोमियम की, वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू वेनेडियम। तो क्रोमियम प्लस टू से इलेक्ट्रॉन निकालना इतना आसान नहीं है, वेनेडियम से हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ था इजियर वर्ड, तो इजियर वर्ड यहाँ पे हो गया आपका रॉन्ग, ये आपका रॉन्ग हो गया। उसके बाद देखिए chromium plus three in aqueous is more powerful reducing agent than vanadium plus two, ये बात बिल्कुल सही है। ऐसा क्यों, मैं आगे एक्सप्लेन करता हूं भाई। जब हम बात करते हैं क्रोमियम प्लस टू की, क्रोमियम प्लस टू का मतलब होता है डी फोर, और एक्वा कॉम्प्लेक्स मतलब हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स रहे होंगे, एक्वा का मतलब हाई स्पिन, एक दो तीन चार। अब देखिए यहाँ पे ये सिचुएशन बनी हुई है। अब जब आप देखेंगे, अगर आप यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन को हटा देते हैं तो आपके पास क्या आ जाएगी, यहाँ पे सी एफ एस सी किसकी ज्यादा है, एक इसकी सी एफ एस सी जो है और एक इसकी सी एफ एस सी, किसकी सी एफ एस सी ज्यादा है? आप पक्का कहोगे कि इसकी सी एफ एस सी ज्यादा है। अगर इसकी सी एफ एस सी ज्यादा तो ये ज्यादा स्टेबल है और ये अनस्टेबल है, ठीक है ना। सी एफ एस सी आपको आइडिया होगा, यहाँ पे एक ऊपर चला गया तो आपका माइनस कर देंगे जीरो, प्लस कर देंगे जीरो पॉइंट सिक्स डेल्टा ओ, जिससे कम हो जाएगी। इसलिए क्रोमियम प्लस टू आराम से जाना चाहता है यहाँ पे, अगर इस अकॉर्डिंग देखेंगे तो क्रोमियम प्लस थ्री में वो कन्वर्ट होना चाहता है। तो वो कैसा है, हम बोलेंगे कि यहाँ पे कि वो ऑक्सीडाइज होना तो चाह रहा है, है ना। अगर ये ऑक्सीडाइज होना चाह रहा है तो क्या ये एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट नहीं होगा? क्या ये एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट नहीं होगा क्या? तो हम कहेंगे यस, ये आपका अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। बट ऐसा फैक्टर आपको vanadium plus two, vanadium plus two के केस में देखने को नहीं मिलेगा। ये ऑलरेडी पहले से ही डी थ्री है, ये ऑलरेडी पहले से ही डी थ्री है। तो ये अगर डी थ्री है तो एक दो एंड यहाँ पे तीन पहले से ही है। अब अगर आप यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो वो इसी से निकलेगा, सी एफ एस सी आपका कम हो जाएगी, अनस्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि chromium plus two chromium plus three में जाएगा। इसीलिए एक्वस सॉल्यूशन में यहाँ पे ये गैसियस फेज की बात कर रहा था स्टूडेंट, नोट कीजिए इस चीज को, दोनों बात तो वैसी ही है बट यहाँ पे थी गैसियस फेज का डिस्कशन। गैसियस फेज में हमने देखा आयोनाइजेशन एनर्जी को, और जब हमने बात की एक्वस फेज में तब हमने सी एफ एस सी को देखा और उससे ये बात बिल्कुल ठीक हो गई कि chromium plus three is powerful reducing agent होता है क्योंकि वो इजीली ऑक्सीडाइज हो जाता है एक्वस सॉल्यूशन में। सी स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है। वाटर एक्सचेंज जो होता है वो chromium plus three group one में आता है सबसे हाईएस्ट, ग्रुप वन वालों का रेट सबसे हाईएस्ट होता है और क्रोमियम प्लस थ्री सबसे लास्ट में आता है। तो क्रोमियम प्लस टू जो है ना वो डी फोर होता है, काफी अच्छा वो लबाइल, लबाइल होता है, इस वजह से उसका रेट ज्यादा होता है वेनेडियम से। वेनेडियम तो डी थ्री हो गया ना, इनर्ट टाइप का हो गया ये तो, ठीक है। इसलिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आएगा इस क्वेश्चन का that is option number three, B and C are correct. यहाँ पे बी और सी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। स्टूडेंट क्या कह रहा है, यहाँ पे आपसे बोला गया कि increasing order spin only magnetic moment बतानी है, सिर्फ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देख लो। तो यहाँ पे देखिएगा ये आ गया आपका T I, T I plus three, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है डी वन, अगर एक इलेक्ट्रॉन तो वन पीरियड इलेक्ट्रॉन है। क्रोमियम प्लस थ्री का मतलब क्या होता है डी थ्री, यहाँ पे तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। When, manganese, manganese plus three का मतलब क्या होता है यहाँ पे डी फोर, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है क्योंकि ये वीक फील्ड लिगेंड है fluorine. And cobalt plus three की बात करोगे तो ये बनता है डी सिक्स हाई स्पिन, क्या बनेगा डी सिक्स हाई स्पिन। तो यहाँ पे भी चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो सी और डी में दोनों में चार चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए इनकी मैग्नेटिक मोमेंट सेम रही होगी। उसके बाद बी में तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो उसकी मैग्नेटिक मोमेंट, और सबसे कम मैग्नेटिक मोमेंट आएगी फर्स्ट की, क्योंकि वहां पे सिर्फ एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि वहां पे सिर्फ एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा option number fourth. In the trigonal prismatic ligand field, है ना, in the trigonal prismatic ligand field most stabilised d orbital बताइए क्या होगा, मोस्ट स्टेबलाइज्ड डी ऑर्बिटल बताइए क्या होगा। स्टूडेंट पहले तो आपको यहाँ पे जो है ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक जो ज्योमेट्री होती है उसकी आपको फील्ड, अ, स्प्लिटिंग का आइडिया होना चाहिए कि उसकी स्प्लिटिंग कैसे होती है, उसकी स्प्लिटिंग का ऑर्डर क्या होता है। तो अगर आप उसके स्प्लिटिंग के ऑर्डर की बात करेंगे तो सबसे ऊपर होते हैं भाई दो, उसके बाद एक, एंड उसके बाद फिर से ये दो आपका नीचे आ जाते हैं कुछ इस प्रकार से। और जो नीचे होते हैं वो होता है एक d x square minus y square होता है और एक होता है डी एक्स वाई। यहाँ पे कौन होता है, डी जेड स्क्वायर होता है। और सबसे ऊपर कौन होते हैं यहाँ पे, एक होता है आपका एक्स जेड और एक होता है आपका वाई जेड। तो ये आपका स्प्लिटिंग ऑर्डर होता है ट्राइगोनल प्रिज्मेटिक ज्योमेट्री के लिए, है ना। फील्ड यहाँ पे अगर आप इसको देखेंगे तो सबसे, सबसे लेसर एनर्जी के जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो ये दोनों होते हैं, तो ये मोस्ट स्टेबलाइज रहे होंगे। अब d x square minus y square तो ऑप्शन में दे नहीं रखा है, कौन दे रखा है, डी एक्स वाई दे रखा है। अगर डी एक्स वाई दे रखा तो यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो second is the correct answer. In the most unstable complex on the basis of electroneutrality principle among the following, इनमें से कौन सा मोस्ट अनस्टेबल कॉम्प्लेक्स है? देखिए होता क्या है ना, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी प्रिंसिपल क्या बोलता है भाई, ये मेटल है आपके पास, अब ये मेटल है तो पहले क्या करता है, लिगेंड इलेक्ट्रॉन देता है मेटल को। अगर मेटल को इलेक्ट्रॉन देगा तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज, और मेटल के ऊपर नेगेटिव चार्ज हाईली अनस्टेबल होता है। अब फिर लिगेंड ही क्या करता है, इससे इस, इस चार्ज को कम करने की कोशिश करता है। अब ये चार्ज कम होगा, कब कम होगा, जब ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव रहा होगा। जब इस लिगेंड की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा रही होगी तो इस नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा और इसको स्टेबलाइज करने की कोशिश करेगा। तो सीधी सी बात यह है, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रही होगी लिगेंड की, उतनी ज्यादा ही क्या रही होगी आपका स्टेबिलिटी रही होगी according to electrical neutrality principle. तो fluorine is the most electronegative element, इसकी जो, अ, पोलिंग स्केल के अकॉर्डिंग वैल्यू 4 होती है। एच टू ओ यानी कि ऑक्सीजन, इसकी 3.5 होती है। अब ये भी नाइट्रोजन है, ये भी नाइट्रोजन डोनर है, but this is sp hybridise, यहाँ पे ये sp hybridise है क्योंकि एनसी है ये बेसिकली, एनसी, यहाँ पे आपका ये ट्रिपल बॉन्ड आप दिखाइए इसको। अगर ये एनसी है तो ये sp hybridise, और आपको पता है अगर परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होता है तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, तो सबसे ज्यादा स्टेबलाइज जो करेगा वो ये करेगा यहाँ पे। उसके बाद ये यहाँ पे नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, sp hybridisation ये भी अच्छा खासा करेगा। सबसे अनस्टेबल यहाँ पे रहा होगा सेकंड, क्योंकि ये लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है इन सभी में, ये आपका लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसीलिए बी वाला अनस्टेबल कॉम्प्लेक्स रहेगा। B is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। For high spin and low spin D six octahedral complex generally observed spin allowed transition. अगर हम बात करें डी सिक्स हाई स्पिन की, ये तो ऑर्गल डायग्राम में एक्सप्लेन किया जाता है आपको, तो यहाँ पे एक दो, देखिए एक दो तीन चार पाँच छह, अगर छह की बात करें तो यहाँ पे आपको वन इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस नजर आ रहा है। आपको क्या नजर आ रहा है? आपको वन इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस नजर आ रहा है। यहाँ पे आपका चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं, तो spin quantum number two, spin multiplicity five, तो यहाँ पे फाइव डी टर्म आएगी और वो फाइव डी टर्म आपका स्प्लिट हो जाती है किसमें, फाइव टी टू जी में एंड आपका फाइव ई जी में। तो यहाँ पे आपको एक ही स्पिन अलाउड ट्रांजिशन देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको एक ही स्पिन अलाउड ट्रांजिशन देखने को मिलता है नॉर्मली, ठीक है। तो अगर एक है तो बस हमारा क्वेश्चन खत्म, हमारा क्वेश्चन खत्म। यहाँ पे टू दिया हुआ था, नहीं पॉसिबल है, यहाँ पे टू दिया हुआ था, नहीं पॉसिबल है, या थ्री मिलते, अगर आप जेटीडी के साथ देखते ना, जेटीडी की स्प्लिटिंग के साथ, तो थ्री की पॉसिबिलिटी थी। जीरो होगा क्या? जीरो बिल्कुल नहीं हो सकता, तो यहाँ क्या हो गया, वन। और देखिए जो लो स्पिन की बात करेंगे, जब आप इसको लो स्पिन बनाएंगे तो वहां से एग्जैक्ट आइडिया तो नहीं लगता है, उसका आइडिया हम कहाँ, हमें कहाँ से लगता है, टीएस डायग्राम से लगता है। एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये बेसिकली आपका लो स्पिन बन गया। इसमें आपको जो स्पिन अलाउड ट्रांजिशन है वो दो देखने को मिलते हैं, वेरी मतलब अगर आप देखेंगे कंपेरेबल इंटेंसिटी की अगर आप बात करेंगे उस हिसाब से। हालांकि फिर भी अगर आपको इस लो स्पिन का ज्यादा फैक्टर नहीं पता तो भी हमारा ये क्वेश्चन सोल्व हो गया है, है ना। होते और भी हैं लेकिन वो हम जनरली इस तरीके से काउंट करते नहीं है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है दैट इज सेकंड, होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यस ये अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। The geometry around copper and its spin state, बताओ जब ये रहा तो यहाँ पे जो कॉपर है वो प्लस, यहाँ पे जो कॉपर है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है। कॉपर प्लस थ्री का मतलब होता है डी एट, और डी एट की जब आप बात करेंगे, डी एट की जब आप बात करेंगे एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, डी एट में हालांकि हाई स्पिन लो स्पिन का कंसेप्ट नहीं होता, बट इन दोनों का कंपैरिजन करवा रहा है ये, कंपैरिजन पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखना क्या बोलेंगे इसको। वहीं पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक आपका अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेंट लिगेंड लगा हुआ है, अनसिमेट्रिकल बाइडेंटेंट लिगेंड लगा हुआ है, तो ये क्या करेगा बेसिकली यहाँ पे इसका जो है, यहाँ पे इसके केस में, क्योंकि देखो अगर हम बात करें यहाँ पे कॉपर, इसके ऊपर चार्ज होता है माइनस वन का, इसके ऊपर चार्ज होता है माइनस वन का, माइनस वन का या माइनस टू का, माइनस टू का होता है भाई शायद यहाँ पे, ठीक है। तो ये अगर माइनस टू का है और यहाँ पे एक पोटासियम भी लगा हुआ है, तो ये कोबाल्ट जाएगा मेरे हिसाब से प्लस थ्री के आसपास। कितना जाएगा यहाँ पे आपका प्लस थ्री के आसपास जाएगा। एक मिनट रुको यार, इस लिगेंड के बारे में हम थोड़ा सा अगर और डीपली देख लेते तो ज्यादा क्लियरिटी मिल जाएगी कि किस प्रकार से ये यहाँ पे काम कर रहा है।
ठीक है, तो यहाँ पे देखो पहली बात तो ये आ गई, ये वाला तो पक्का ऑक्टाहेड्रल है भाई, ये वाला तो पक्का ऑक्टाहेड्रल, तो यहाँ पे भी ऑक्टाहेड्रल, यहाँ पे भी ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। इन दोनों को तो हटा देते हैं यहाँ से, इन दोनों की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। अगर ये देख लिया तो ये पक्का स्क्वायर प्लेनर बनेगा भाई, ये पक्का ही क्या बनने वाला है यहाँ पे, स्क्वायर प्लेनर बनेगा, ठीक है। अब जो स्क्वायर प्लेनर है वो जनरली आपका कैसे रहे होंगे यहाँ पे, है ना, यहाँ पे देखो ये क्या ये लो स्पिन होगा क्या, इसको लो स्पिन की कैटेगरी में रख नहीं सकते, हालाँकि बात करते ही नहीं है लो स्पिन हाई स्पिन की, फिर भी यहाँ पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे तो ये लो स्पिन नहीं, इसको हाई स्पिन की कैटेगरी में ही रखेंगे। तो ये आपका ऑक्टाहेड्रल हाई स्पिन आएगा और ये आपका स्क्वायर प्लेनर लो, लो स्पिन आएगा। यहाँ पे ये बाइडेंटेंट के तौर पे काम करेगा, इसलिए इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर वो कितना हो जाएगा आपका 4 हो जाएगा, ठीक है, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 हो जाएगा। और स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स आप सभी को पता है जनरली वो आपका, आपको लो स्पिन कॉम्प्लेक्स ही मिलते हैं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट, ठीक है। चलिए जी आगे, consider the following statement with respect to this. यहाँ पे देखिए one of the ammonia ligand act as a Bronsted acid, बिल्कुल सही है ये। यहाँ पे होता क्या है कि सबसे पहले ये वाला जो आपका अमोनिया ये एक प्रोटॉन डोनेट कर देता है। जब भी आप इसकी रिएक्शन करवाएँगे बेस के साथ, OH नेगेटिव के साथ, तो ये क्या करता है, एक अमोनिया से क्या करेगा यहाँ पे हाइड्रोलिसिस ऑफ this, ये COCl, यहाँ पे अमोनिया का 4 बचेगा, चार, चार बचेगा, ठीक है, और एक यहाँ पे NH2 negative बन जाएगा। ये, ये पहला स्टेप होता है, पहला स्टेप एसिड बेस रिएक्शन होती है यहाँ पे, ठीक है। तो ये अपना प्रोटॉन डोनेट कर देता है। अगर इसने प्रोटॉन डोनेट किया तो ये एक ब्रोंस्टेड एसिड है, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे ए तो बिल्कुल करेक्ट है। तो ये कह रहा है कि यहाँ पे <clears throat> the entering group is water, yes, यहाँ पे जो एंटर करता है, ये देखिए ये जो रिएक्शन है, अगर ये है आपका बेसिक हाइड्रोलिसिस, तो ये जाती है अगर यहाँ पे ऐसा कोई, अ, लिगेंड प्रेजेंट हो जो कि ब्रोंस्टेड एसिड हो, प्रोटॉन डोनेट कर सके, तो वो जाती है S N one C B mechanism से। पहला स्टेप तो मैंने ये बताया आपको यहाँ पे, उसके बाद सेकंड स्टेप में क्लोरीन गया होगा, उसके बाद वाटर ऐड हुआ होगा। तो ये भी बिल्कुल सही है कि यहाँ पे जो एंटरिंग ग्रुप होता है that is water, वो वाटर होता है, बिल्कुल सही है। ए और बी तो करेक्ट है। अब ए और बी करेक्ट तो ऐसा एक ही ऑप्शन नजर आ रहा है फर्स्ट। यहाँ पे hepta coordinated complex, uh, cobalt plus three intermediate बनता नहीं, ये तो हेक्सा कोऑर्डिनेटेड ही है भाई, ये तो हेक्सा कोऑर्डिनेटेड ही है, हेप्टा कोऑर्डिनेटेड नहीं होता। हटा दो इस क्वेश्चन को। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा फर्स्ट। और यहाँ पे ये भी ध्यान रखिए कि यहाँ पे जो ऑर्डर होता है इस रिएक्शन का that is 2, और इसका जो रेट है वो दोनों पे डिपेंड करता है। किस किस पे डिपेंड करता है इसका रेट? ये जो आपका रिएक्टेंट है इसकी कंसंट्रेशन पे तो करेगा ही करेगा, साथ में OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। और इस रिएक्शन को हम बोलते हैं S N one, nucleophilic substitution conjugate base, ठीक है, कॉन्जुगेट बेस। करेक्ट आंसर आएगा फर्स्ट।
इनमें बताइए कि किस टाइप की कहानी देखने को मिलेगी। जून 17 पे पहुंच गए हैं। C D S, H G S and ये रहा। तो सी डी एस की अगर आप बात करोगे, सी डी के पास प्लस टू है, यानी कि ये डी टेन फुली फिल्ड है यहाँ पे, है ना। अगर ये डी टेन है, उसके बाद देखो यहाँ पे जो लिगेंड है वो लगा हुआ थर्ड पीरियड का, तो ये शो करते हैं एल एम सी टी। क्या शो करते हैं भाई ये आपका L M C T, ligand to metal charge transfer. और ये जो एल एम सी टी होता है ये पी टू एस होता है। कहाँ होता है ये? लिगेंड का पी ऑर्बिटल एंड आपका डी तो फुल्ली फिल्ड है, इसलिए मेटल का फोर एस ऑर्बिटल में लिगेंड ट्रांसफर होता है। तो ये कह रहे हैं कि यहाँ पे एल एम सी टी ट्रांसफर होगा, बिल्कुल सही बात है। डी डी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होगा, डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा यहाँ पे। एम एल सी टी होगा क्या? यहाँ पे नहीं होगा। द कॉम्बिनेशन ऑफ, है ना, ligand to metal charge transfer and the D D electronic transition. तो क्या यहाँ पे डी डी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन की पॉसिबिलिटी भी हो सकती है क्या भाई? क्या यहाँ पे डी डी ट्रांजिशन की पॉसिबिलिटी भी हो सकती है? तो ऊपर भी आपका दिख रहा है कि ligand to metal charge transitions होते हैं यहाँ पे, तो हम इसको, अ, इसी की कैटेगरी में रखेंगे जनरली। इसका जो करेक्ट आंसर दिया गया था ए एंड डी में आपको कंफ्यूजन है, मेरे हिसाब से मुझे जो लग रहा है इसका जो करेक्ट आंसर है that is वो भाई आपका यहाँ पे शायद फर्स्ट आना चाहिए, ठीक है, फर्स्ट आना चाहिए। फिर भी मैं आपको कहूंगा एक बार आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा इसको, ए और डी में थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है, आप इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा अपने लेवल पे भी। मुझे लग रहा है कि डी ठीक है यहाँ पे, ठीक है ना, डी ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा ये बिस्मिथ का फंडा आ गया है, तो यहाँ पे हो सकता है कि कोई ना कोई कहानी, ये पक्का, ये दोनों तो पक्का क्या शो करते हैं आपका एल एम सी टी ही शो करते हैं, है ना, ये दोनों तो पक्का एल एम सी टी शो करते हैं। इसमें हो सकता है, है ना, ये ठीक है, ये ऐसे ही बनाओ। देखो इन दोनों में क्या होता है, ये ए नहीं आएगा, मैं इसको करेक्ट कर देता हूं, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा डी, ए नहीं आएगा। यहाँ पे इन दोनों में एल एम सी टी होता है, ये सही है, लेकिन इसमें आपका डी डी ट्रांजिशन होता है, इसमें एल एम सी टी नहीं होता है, ठीक है, यहाँ पे डी फुली फिल्ड नहीं होता इसमें। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आप डी मानिए कि पहले दोनों में आपका एल एम सी टी होगा और बी आई आई थ्री में आपका D D transition, D is the correct answer. The relative rate of water exchange मैं बार बार आपको करवा चुका हूं, मैंने आपको बताया था अगर क्रोमियम प्लस टू हो तो उसका रेट सबसे ज्यादा होता है और क्रोमियम प्लस थ्री का रेट सबसे कम होता है। बस इतनी बात जो समझ गया वो समझ गया, ठीक है। तो क्रोमियम प्लस थ्री का रेट सबसे कम, निकल प्लस टू ऐसा कुछ नहीं होता, वेनेडियम प्लस टू का भी अच्छा खासा कम होता है। तो निकल प्लस टू की तो भाई सी एफ एस सी ज्यादा होती है, है ना, सी एफ एस सी मतलब कम होती है इनके कंपैरिजन में, तो ये थोड़ा बहुत लबाइल की कैटेगरी में आप इसको लिख सकते हैं, लबाइल में। हालांकि क्रोमियम प्लस थ्री का सबसे कम होता वाटर एक्सचेंज, तो यहाँ पे देखो सबसे कम इसका दिखा रखा है, ये बिल्कुल करेक्ट ऑर्डर है, ये बिल्कुल करेक्ट ऑर्डर है। ये बेसिकली ये जो दोनों है आपका, ये, ये देखोगे तो ये ग्रुप नंबर फोर में ही आता है, ग्रुप नंबर फोर में, ये ग्रुप नंबर थ्री में आता है, और ये ग्रुप नंबर टू में आता है। अब ये ग्रुप ग्रुप की क्या बात कर रहा हूं, मैं पढ़ा चुका हूं आपको पहले भी। अगर आपने पहले के दोनों पार्ट देखे हैं तो वहां पे मैं इसको काफी अच्छे तरीके से क्लियर कर चुका हूं, तो अब ज्यादा बताने की जरूरत यहाँ पे होनी नहीं चाहिए उसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा स्टूडेंट, यहाँ पे ये काफी बढ़िया क्वेश्चन है। Copper plus two complex having distorted octahedral geometry, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जेडीडी होता है। ये कह रहा है कि एब्जॉर्प्शन बैंड शो कर रहा है इतने पे, स्पिन ऑर्बिटिंग कपलिंग इतनी है, तो बताओ कि इसका म्यू इफेक्टिव क्या होगा। तो देखिए जब भी हम बात करते हैं डी सिक्स से डी नाइन की, तो वहां पे हमें एल एस कपलिंग भी देखने को मिलती है, एंड वहां पे जो म्यू इफेक्टिव होता है that is greater than mu spin only, वो ज्यादा होता है, ठीक है। और इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, इसके ऊपर मैं शायद पहले भी क्वेश्चन करवा चुका हूं, अगर नहीं करवाया तो आज की क्लास में एक और क्वेश्चन आएगा इसके ऊपर। तो जो फार्मूला होता है म्यू इफेक्टिव का, वो होता है आपका mu spin only, mu spin only into में वन माइनस अल्फा इंटू में lambda divide by delta O, divide by delta O. इस फार्मूले से हम निकालते हैं यहाँ पे इफेक्टिव मैग्नेटिक मोमेंट। और ये भी बता देता हूं आपको कि जो स्पिन ओनली उससे ज्यादा होती है यहाँ पे डी सिक्स से डी नाइन में, क्यों होती है अभी आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं देखूं कॉपर प्लस टू, यहाँ पे क्या जी अपना, यहाँ पे लिख देता हूं भाई इसको अलग से, ये कॉपर प्लस टू की अगर आप बात करोगे तो वो डी नाइन होता है, और डी नाइन का मतलब होता है यहाँ पे एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और जहां पे एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है उसकी स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट आई होगी 1.83। कितनी आई होगी? 1.81 आई होगी। कितनी आएगी भाई आप निकाल के देख लेना एग्जैक्ट 1.81 आएगी। अब ये बात आपको श्योरिटी हो जानी चाहिए कि जो ये म्यू इफेक्टिव आएगा इसकी वैल्यू इससे तो पक्का ज्यादा आएगी। अगर इससे पक्का ज्यादा आएगी तो दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। अब या तो ये आंसर होगा या ये आंसर होगा। अब आइए सोल्व करते हैं इसको कैसे। तो स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट आपके पास आ गई है क्वेश्चन में, यस वन पॉइंट ये रहा। अब आपको क्या चाहिए जी, एक तो चाहिए अल्फा। अल्फा की वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो अल्फा की वैल्यू अगर आप निकालना चाहते हैं, ये कॉपर प्लस टू है, है ना, एंड ये आएगा वन इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नहीं sorry, this is example of one hole transition. ये किसका एग्जाम्पल है आपका? Copper plus two D nine होता है, ये आपका वन होल ट्रांजिशन का एग्जाम्पल है। अगर ये वन होल ट्रांजिशन का एग्जाम्पल है तो इसको आप देखेंगे कौन से वाले से कि यहाँ पे कौन नीचे आएगा, यहाँ पे देखो इजी आ जाएगा नीचे वन होल ट्रांजिशन में, और टी टू जी ऊपर जाएगा। अगर कहीं पे भी आपका ये वाली टर्म आ जाती है, वहां पे ये वाली स्टेट इजी आ जाए, टी टू जी आ जाए, तो वहां पे अल्फा की वैल्यू टू होती है। अगर ए टू की फॉर्म में आ जाती ए टू, तब आपकी वैल्यू फोर होती है, तब आपकी वैल्यू फोर होती है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा आप।
एक मिनट रुकिएगा भाई, मैंने ये क्लियर हो गया ना ये, चलो देखते हैं एक बार इसको और, और अच्छे तरीके से देखते हैं, ठीक है। उसके बाद चलो ये आ गया, ये लैम्डा दे रखा आपको, लैम्डा की वैल्यू ये दे रखी जी, यहाँ पे वैल्यू दे रखी है सेंटीमीटर इनवर्स में, और ये क्या दे रखा आपका, ये वेवलेंथ दे रखी है, वेवलेंथ लैम्डा दे रखी है, ये, ये लैम्डा अलग होता भाई, ये वेवलेंथ है। तो सबसे पहले इससे हम क्या निकालेंगे, डेल्टा ओ, क्योंकि हमारे फॉर्मूले में डेल्टा ओ की रिक्वायरमेंट है। तो आपको इस बात का आइडिया होना चाहिए कि जो डेल्टा ओ होता है that is one by lambda, ठीक है। और यहाँ पे ये नैनोमीटर में दे रखा था तो टेन की पावर सेवन से डिवाइड कर देंगे, six, uh, six twenty five centimetre inverse में वैल्यू आ जाएगी। तो delta spin only magnetic moment की वैल्यू कितनी है, वन पॉइंट एट ये आ गई। उसके बाद वन माइनस अल्फा कितना आ जाएगा भाई यहाँ पे, अगर हम बात करते हैं अल्फा तो वो टू मान के ले लो भाई आप एक बार, और ये, ये कितना दे रखा था, माइनस छह सौ पच्चीस, माइनस छह सौ पच्चीस डिवाइड करेंगे टेन की पावर सेवन और इनटू में मल्टीप्लाई कर देना छह सौ पच्चीस से, इनटू में मल्टीप्लाई कर देना किससे, छह सौ पच्चीस से, ठीक है। और इसकी कैलकुलेशन जब आप सोल्व करेंगे तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा भाई आप देख लेना, ठीक है। इन दोनों में से आंसर आएगा फर्स्ट और, अ, फर्स्ट और डी में से इनका आंसर आएगा। तो ये आप कैलकुलेशन वगैरह आप सोल्व करके देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से इसका जो आंसर आएगा इसकी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी भाई। अभी मैं अगर आपको कैलकुलेशन करके दिखाऊं तो वेरीफाई हो जाएगा हमारे से डाटा, तो मैं अभी बता देता हूं जस्ट आपको इसकी कैलकुलेशन को अभी हम देख लेते हैं। तो ये देखो सबसे पहले तो क्या आएगा, ये टेन की पावर सेवन यहीं आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये आएगा, पहले तो आप क्या करो 625 की 625 से मल्टीप्लाई करो, 625 625 इंटू में इसकी मल्टीप्लाई टू से करो, तो ये आएगा लगभग सात आठ सात आठ एक टू फाइव, ये वाला नंबर आ गया। इसको डिवाइड करेंगे किससे, टेन की पावर सेवन से डिवाइड करेंगे। तो अगर मैं इसमें ऐड करता हूँ एक दो तीन चार पाँच छः सात, यह आ गया। इसको जब मैं डिवाइड करता हूँ एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये आएगी वन पॉइंट, इस, इस पूरे की वैल्यू जब आप निकालेंगे that is one point zero seven. अब इस वन पॉइंट जीरो सेवन की जब मैं मल्टीप्लाई करता हूँ वन पॉइंट एट वन से, तो ये वन पॉइंट नाइन फाइव के आसपास आंसर आ रहा है, यानी कि डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहा होगा, यानी कि डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहा होगा, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इस क्वेश्चन को देख सकते थे, सॉल्व कर सकते थे। ये जो अल, ये अल्फा की जो वैल्यू कैसे निकाली है मैंने आपको बताया। अल्फा की दो वैल्यू पॉसिबल होती हैं, या अल्फा फोर होगा या अल्फा आपका ही होगा। अगर आपके पास ई आ जाता है ग्राउंड स्टेट तो अल्फा की वैल्यू टू होती है। अगर आपके पास आ जाता ए टू की फॉर्म में, ए आ जाता या ऐसा कुछ आ जाता, तो अल्फा की वैल्यू आपका फोर होती। समझ में आ गई बात, ये नोट कर लीजिएगा। आपका करेक्ट आंसर मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया यहाँ से, ठीक है।
तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, म्यू इफेक्टिव इस कॉम्प्लेक्स के लिए बताइए, with change, change with temperature with the involvement of two electronic state, है ना, ये वाली दोनों इलेक्ट्रॉनिक स्टेट है ये रहा। तो सबसे पहले आपको इस लिगेंड का आइडिया होना चाहिए। तो यहाँ पे कार्बन है, इस कार्बन के ऊपर डबल एस होता है, यहाँ पे आपका एस के ऊपर नेगेटिव होता है, यहाँ पे आपका सी एन होता है, ये आपका यहाँ पे ये, ये आपका लिगेंड है। अगर ये लिगेंड है तो इसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज होता है, तो यहाँ पे आयरन प्लस थ्री फॉर्म में होगा। आयरन प्लस थ्री का मतलब होता है D five, iron plus three का मतलब क्या होता है भाई आपका डी फाइव होता है। अगर आप यहाँ पे डी फाइव की बात करते हैं जब ये हाई स्पिन रहा होगा, है ना, ध्यान से नोट कीजिएगा, एक दो तीन चार पांच हाई स्पिन। पहले आप इसको लो स्पिन बना लो, है ना, पहले एक बार लो स्पिन बना के कर लेते हैं क्योंकि हाई स्पिन में फिर दिक्कत आ जाती है। ये रहा लो स्पिन, तो लो स्पिन में अगर आप इसको देखेंगे या हाई स्पिन में देखेंगे तो इसका थोड़ा सा जो आइडिया आपको लगेगा, एक मिनट मुझे एक बार दोबारा से इसको देखने दीजिए, ठीक है। प्लस थ्री हो गया, आयरन यहाँ पे प्लस थ्री है, आयरन प्लस थ्री का मतलब क्या हो जाता है यहाँ पे डी फाइव हो जाता है, ठीक है। अब आपसे पूछ रहा है with temperature with the involvement of two electronic, यहाँ पे आपके से बात की जा रही है इसमें, ठीक है। तो देखो अब एक बार मैं इसको लो स्पिन बनाया, लो स्पिन में ये किसका केस लग रहा है, टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस लग रहा है। लो स्पिन में ये किसका केस लग रहा है, टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस लग रहा है। अगर टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस होता है तो उसके लिए हम जो ट्रिक यूज करते हैं ऑक्टाहेड्रल के लिए, that is F T T A, यानी कि जब आपने इसको लो स्पिन मान के किया है तो जब लो स्पिन मान के करेंगे तो यह आएगा आपका यहाँ पे T one G, T one G आपका आना चाहिए यहाँ पे। टी वन जी तो दिया ही नहीं हुआ इन्होंने, एक मिनट में दोबारा से करेक्ट करता हूँ इसको, फट्टा करके हम यूज करते हैं टू इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन का केस अगर ये होता है तो ठीक है। ये आ गया एक, और एक आपका यहाँ पे ए आएगा, ए वन जी। जब इसको आप हाई स्पिन मान के करेंगे, जब आप हाई स्पिन एक दो तीन चार पांच, अब ये किसका केस ज्यादा लग रहा है, ये आपका होल तो यहाँ पे ज्यादा हो जाएंगे होल, तो इसको आप इसका केस मान के चलेंगे टू होल ट्रांजिशन का, तो वो जस्ट रिवर्स हो जाएगा। तो इसको वही एक बार आप वेरीफाई कर लेना। यहाँ पे हाई स्पिन के केस में पक्का ये क्या आएगा, हाई स्पिन के केस में ये आएगा आपका A one G. High spin के केस में क्या आएगा, ये आपका ए वन जी। और लो स्पिन के केस में इसकी जो स्टेट आएगी वो टी टू जी आएगी भाई। इसमें ना थोड़ा सा लो स्पिन वालों का जो डिस्कशन करते हैं एंड इसका डी फाइव हाई स्पिन का तो जो डिस्कशन करते हैं वो किससे रिलेट, टी एस डायग्राम से रिलेट करके किया जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का अगर आप देखेंगे डायग्राम वगैरह तो आपको फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मिलेगा।
क्या मिलेगा आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? फर्स्ट मिलेगा, ठीक है, A is the correct answer. एक बार आप जरूर इसको वेरीफाई कर लीजिएगा अकॉर्डिंग टू टीएस डायग्राम, ठीक है, मोस्टली मैंने बता दिया। तो ये क्वेश्चन देखिएगा, ये आपका कलर कॉम्प्लीमेंट्री थ्योरी से है, जैम सेवन, जून 17 का क्वेश्चन है। सबसे पहले तो वेवलेंथ निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पे डिफरेंस सिर्फ लिगेंड का है। ईएन की फील्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होती है, ईएन की फील्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होती है, फिर अमोनिया की होती है और फिर वाटर की। अगर यहाँ पे फील्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा तो इसका डेल्टा ओ सबसे ज्यादा, अगर इसका डेल्टा ओ सबसे ज्यादा तो इसका लैम्डा सबसे कम, इसका लैम्डा सबसे कम। तो आर को मैच कर दो किससे, 565 से, क्योंकि ये सबसे कम वैल्यू है। आर का वाई आएगा, आर का वाई आएगा, तो आर का वाई एक इस ऑप्शन में दिख रहा है और एक इस ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। यानी कि बी और सी को तो हटा देता हूं एकदम से, बी और सी की तो पॉसिबिलिटी नहीं आएगी। इसकी वैल्यू सबसे ज्यादा आएगी यानी कि 675, पी का एक्स आएगा, पी का एक्स इन दोनों में ही है, क्यू का जेड इन दोनों में ही है, ठीक है। अब हमें कलर का पता करना है। देखिए स्टूडेंट, आपको इस चीज का आइडिया होना चाहिए। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे विबग्योर की, विबग्योर की, अब यहाँ पे लेफ्ट टू राइट जाने से लैम्डा बढ़ता है, लैम्डा बढ़ता है, और दूसरा आपको यहाँ पे पढ़ाया जाता है व्हील करके, ये वाला व्हील, तो यहाँ पे क्या होता है V B G O U R. अगर भाई अब ये, ये तो कलर दिख रहे हैं, ये तो कलर दिख रहे हैं, ठीक है, तो इनमें सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसकी, वाटर वाले की है, 675। तो उसने क्या किया होगा, रेड को एब्जॉर्ब किया होगा, रेड को एब्जॉर्ब किया होगा, क्योंकि इसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा है, वेवलेंथ लेफ्ट टू राइट। अगर उसने रेड को एब्जॉर्ब किया था तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर क्या होता, ग्रीन। इसका मतलब पी कैसा नजर आएगा आपको, ग्रीन। पी कैसा नजर आएगा, ग्रीन। तो पी का टू आपको ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए में। और देखते हैं इसके बाद भाई, इसके बाद मैं मान लेता हूं कि इस, इसने अमोनिया वाले ने ज्यादा एब्जॉर्ब की थी 615, तो इसने क्या ऑरेंज को एब्जॉर्ब किया होगा। अगर किसी ने ऑरेंज को एब्जॉर्ब किया तो वो कैसा दिखाई देगा, ब्लू। तो इसका मतलब क्या आएगा, क्या का आएगा फर्स्ट, जो बिल्कुल सही है। और यहाँ पे वेवलेंथ सबसे कम थी तो इसने येलो को एब्जॉर्ब किया होगा। अगर येलो का एब्जॉर्ब किया होगा तो ये वॉयलेट कलर का नजर आएगा। ये कैसा नजर आएगा आपको, वॉयलेट कलर का। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि first is the correct answer. Next question पे चलते हैं भाई। ये भी मैं आपको करवा चुका हूं ऑलरेडी, बहुत बहुत बार करवा चुका हूं। In the hydrolysis of trans, भाई जब आप ट्रांस लेते हैं तो वहां पे आपको दो प्रोडक्ट मिलते हैं, सिस भी और ट्रांस भी। इसके पीछे रीजन होता है आपका trigonal bipyramidal intermediate. If leaving group is chloride the formation of cis is least. तो सिस बनने का जो रेट सबसे ज्यादा किसके केस में होता है, ओ एच नेगेटिव, उसके बाद एन सी एस नेगेटिव, उसके बाद आपका सी एल नेगेटिव और सबसे कम होता है एन ओ टू। तो ये सिस का ऑर्डर होता है, सिस का। तो इन्होंने पूछा लीस्ट बताओ, तो लीस्ट कौन आ गया आपका N O two negative. Least पूछा था, अगर हाईएस्ट पूछते, ज्यादा पूछते तो ओ एच नेगेटिव का आ जाता। इसको मैं पहले भी बहुत बार समझा चुका हूं, करवा चुका हूं solve. Next question, the rate of alkene coordination to this PtCl four two negative is highest. वो होता है नोरबोरेन के लिए, क्योंकि नोरबोरेन जो है ना ये हाईली स्ट्रेन होता है। ये कैसा होता है भाई आपका, हाईली स्ट्रेन होता है, और यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन भी sp2 होती है। लेकिन जब ये इसके साथ जाएगा ना, यहाँ पे इसके साथ, तो उससे उसके हाइब्रिडाइजेशन भी sp3 हो जाती है, तो इसलिए इसकी स्ट्रेन कम हो जाती है। इसलिए नॉरबोरेन जो है वो सबसे फास्टेस्ट रिएक्ट करेगा, हाईएस्ट रेट होगा जब आप इसकी रिएक्शन करवाएंगे। रीजन होता है हाईली स्ट्रेन, sp2 हाइब्रिडाइजेशन होती है यहाँ पे, sp2 हाइब्रिडाइजेशन से sp3 हाइब्रिडाइजेशन में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे कि स्ट्रेन कम हो जाती है, इसीलिए ये सबसे ज्यादा यहाँ पे रेट शो करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेफेलोजेटिक इफेक्ट पैरामीटर पूछा, सॉरी, एक इफेक्ट होता है और एक पैरामीटर होता है, इस चीज को जरूर नोट कीजिएगा। एक इफेक्ट होता है और एक पैरामीटर होता है, और ये दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, है ना। अगर इफेक्ट की बात करें तो इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है आई नेगेटिव के केस में, जितना बड़ा साइज होता है उतना ज्यादा आपको नेफेलोजेटिक इफेक्ट देखने को मिलता है, बट पैरामीटर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है इफेक्ट के। तो यहाँ पे एफ नेगेटिव जो होता है ना, उसकी वैल्यू सबसे हाईएस्ट होती है अगर वो पैरामीटर पूछे तो। पैरामीटर पूछे तो हाईएस्ट होती है, अगर इफेक्ट पूछे तो लोवेस्ट होती है, इफेक्ट पूछे तो लोवेस्ट होती है, है ना। समझ लीजिएगा इस क्वेश्चन को। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका फोर्थ आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे अगर आप बात कर रहे हैं क्रोमियम प्लस थ्री की, तो क्रोमियम प्लस थ्री का मतलब होता है क्रोमियम, ये वाला केस हो गया, ये आपका होता है डी थ्री और ये जाता है टू होल ट्रांजिशन से। This is the example of two hole transition. अगर ये टू होल ट्रांजिशन है तो आपकी यहाँ पे ट्रिक होती है एफ ए टी टी। सबसे नीचे कौन होता है यहाँ पे, ए टू जी होता है, उसके बाद कौन होता है आपका टी टू जी होता है, उसके बाद कौन होता है आपका टी वन जी होता है एफ वाला, और इसके बाद कौन होता है टी वन जी होता है पी वाला। अब आप कहोगे जी यहाँ इजी कहाँ हो गया, तो बिल्कुल आपको पहले भी मैंने ऐसा क्वेश्चन पढ़ाया है, गेट में पढ़ाया था, गेट के पीवाईक्यू में, तो यहाँ पे होता है भाई एक। अब इस क्वेश्चन में मारना पड़ता है रट्टा, इसमें कोई कैलकुलेट कर नहीं सकते, डाटा याद है तो आप बता पाओगे। इसके लिए अगर आप देखेंगे तो 650 नैनोमीटर के आसपास आता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा फर्स्ट। इसमें कुछ ज्यादा समझाने का होता नहीं है, ठीक है, यानी कि वैल्यू दी हुई है तो कोई मेथड नहीं कि हम निकाल पाए इस तरीके से, याद ही रखनी पड़ेगी इसकी वैल्यू। तो first is the correct answer.
यहाँ पे देखिए है तो ये एफ ब्लॉक एलिमेंट का क्वेश्चन, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे ये वाला जो कॉम्प्लेक्स है, क्या ये येलो ऑरेंज कलर का होता है क्या? क्या ये येलो ऑरेंज कलर का होता है क्या? तो हम कहेंगे नहीं जी, ये येलो ऑरेंज कलर का नहीं होता। क्या इसका कोऑर्डिनेशन नंबर, एक मिनट रुकिएगा देखते हैं, क्या इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर वो टेन होता है? यहाँ पे जो नाइट्रेट आपको नजर आ रहा है ये बाइडेंटेंट के तौर पे काम करता है, है ना, क्योंकि जो ये आपका लेंथेनाइड्स होते हैं ये हायर कोऑर्डिनेशन नंबर शो करते हैं, तो ये बाइडेंटेंट के तौर पे काम करता है। चार का डबल करोगे आठ, और ये मोनोडेंटेंट ही होता है दो, तो कोऑर्डिनेशन नंबर तो इसका टेन होता है, बिल्कुल सही बात है। उसके बाद the metal show the metal the metal show metal to ligand charge transfer, क्या यहाँ पे आपको metal to ligand charge transfer देखने को मिलता है? देखिए यहाँ पे अगर आप बात करेंगे नाइट्रेट के ऊपर एक नेगेटिव होता है तो ये आपका क्या होता है, सी प्लस फोर होता है। अगर ये सी ई प्लस फोर होता है तो एफ जीरो होता है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपका एफ जीरो होता है। अच्छा एफ जीरो तो एक बार इसी ऑप्शन को मैं होल्ड कर रहा हूँ, क्या ये डायामैग्नेटिक नेचर का होगा? यस, यहाँ पे कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं, इसलिए डायामैग्नेटिक होगा। तो बी और डी तो पक्का है, हमारा जो करेक्ट आंसर वो बी और डी तो आएगा। तो यहाँ से इस ऑप्शन को हटा देते हैं, इस ऑप्शन को हटा देते हैं, बी एंड डी यहाँ पे भी है, बी एंड डी यहाँ पे भी है। अब इसमें आपसे पूछा जा रहा है, देखो अगर मेटल के पास इलेक्ट्रॉन है ही नहीं तो क्या वहां पे metal to ligand charge transfer possible हो सकता है क्या? तो वहां पे आपका एमएलसीटी पॉसिबल नहीं होता, यहाँ पे एलएमसीटी पॉसिबल होता है। तो सी हमारा करेक्ट नहीं होगा, तो सी को हम यहाँ से हटा देते हैं। तो ये वाला जो कलर, इसका जो कलर होता है वो येलो ऑरेंज आप बोल सकते हैं कि होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप लगाएंगे ए बी डी। क्या लगाएंगे भाई यहाँ पे इस क्वेश्चन का correct answer A B D. ठीक है, होप कि यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा भाई, ठीक है ना। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं स्टूडेंट। यहाँ पे the spectroscopic ground state term symbol निकालो एम एन प्लस टू के लिए, एक्वा कॉम्प्लेक्स है यानी कि हाई स्पिन बना दो, बहुत आसान है ये तो भाई, बहुत आसान है निकालना इसको तो। एक दो तीन चार पांच, तो यहाँ पे प्लस टू, यहाँ पे plus one zero minus one minus two, तो यहाँ पे दो और कितनी आ जाएगी इसकी एल की वैल्यू जीरो, एल की वैल्यू जीरो का मतलब हो गया एस। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने पांच, स्पिन क्वांटम नंबर कितना रहा होगा five by two, spin multiplicity कितनी रही होगी सिक्स, ये रहा, ये सिक्स एस आ गया किसके लिए एम एन के लिए, सिक्स एस आ गया एम एन के लिए, ये आ गया तो दो ऑप्शन एलिमिनेट, इन दोनों को हटा दो, ये भी सिक्स एस ये भी सिक्स एक्स, इसका फोर एफ आई गया दोनों में सेम है तो इसको चाहे ना देखो आप। कॉपर प्लस टू की निकाल के बता देता हूं मैं आपको कॉपर प्लस टू का, तो कॉपर प्लस टू का जब आपने किया होगा यहाँ पे तो डी नाइन होता है कॉपर प्लस टू, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक नौ, तो यहाँ पे plus two plus one zero minus one minus two, तो चार और दो छः, छः में से गया तीन, तो तीन आ गया। एल की वैल्यू थ्री, एक मिनट रुको, चार और दो छः, छः में से गए चार, दो आएगा, और दो किसके लिए होती है, कैपिटल एल की वैल्यू डी के लिए। इतना पता लगते ही हमारा करेक्ट आंसर आ गया बी। इतना पता लगते ही हमारा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ गया B, second is the correct answer. Okay, चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे फिर से वही क्वेश्चन है भाई, ये from base catalysis S N one conjugate base mechanism है, species obtained in the first step. तो मैंने आपको बताया था जो फर्स्ट स्टेप होता है that is acid base reaction. यहाँ पे ये रहा, यहाँ पे आपका एन एच थ्री फोर अलग लिख लो, अमोनिया को अलग लिख लो, एंड यहाँ पे क्लोरीन, यहाँ पे कितना नजर आ रहा है प्लस टू। जब आपने इसकी रिएक्शन करवाई होगी ओ एच नेगेटिव के साथ तो ये क्या करेगा, अपना प्रोटॉन डोनेट कर देगा, और जैसे ये प्रोटॉन डोनेट करेगा तो ये C O N H three four ऐसा का ऐसा, यहाँ पे आपका एन एच टू नेगेटिव की फॉर्मेट में हो जाता है ये क्लोरीन, एंड यहाँ पे आपका प्लस थ्री आ जाता है। क्या आ जाता है यहाँ पे आपका प्लस थ्री आ जाता है, प्लस थ्री आएगा या प्लस टू ही, तो वो आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं कि क्या आएगा, उसको देख लो कि मतलब वो ऑक्सीडेशन नंबर तो सेम ही रहेगा, तो ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू है तो प्लस वन आ जाएगा यहाँ, ठीक है। तो क्या ये वाला बनेगा, क्या ओ एच नेगेटिव आ जाएगा अंदर? नहीं, फर्स्ट स्टेप तो एसिड बेस रिएक्शन होती है सिंपल, है ना, ये तो नहीं होगा। यहाँ पे इसको ध्यान से देखिए, क्या क्लोरीन हट जाएगा, क्या क्लोरीन तो नहीं हटेगा, क्या ये आ जाएगा, क्या ये भी नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या आ गया आपका सेकंड, करेक्ट आंसर क्या आ गया सेकंड। पहला स्टेप एसिड बेस रिएक्शन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे ये वाला, ये वाला कोई कॉम्प्लेक्स है, ये बैंड शो कर रहा है पिचासी सौ पे, इतने पे और इतने पे, और जब आप इसकी बात करते हैं तो ये शो कर रहा है इस पे। इसका मतलब ये है कि इस यहाँ पे ज्यादा एनर्जी के बैंड आपको मिल रहे हैं इसके केस में, यानी कि यहाँ पे जो लिगेंड रहा होगा वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड रहा होगा, है ना, और ये वीक फील्ड लिगेंड रहा होगा इसमें, ठीक है। ये तो दोनों ही वीक फील्ड के पेयर हो गए, इसको हटा दो, ये भी दोनों वीक फील्ड के हो गए, हटा दो। ओ एच नेगेटिव और ये, ये भी कोई इतना स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की कैटेगरी में नहीं होता, हटा दो। तो ये एग्जाम्पल है वाटर। जब आप वाटर एज ए लिगेंड लेंगे तो यहाँ पे कम एन-, कम एनर्जी देखने को मिलेगी, और जब आप अमोनिया लोगे, क्योंकि अमोनिया स्ट्रॉन्ग फील्ड होता है, तो वहां पे आपको ज्यादा एनर्जी देखने को मिलेगी। सो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट बताइए थ्री एफ में। जस्ट अभी मैंने आपको आज की क्लास में भी बताया था, स्पिन मल्टीप्लिसिटी इनटू में टू एल प्लस वन। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तीन आ गई, एल की वैल्यू एफ के लिए होती है तीन, तो टू इंटू में थ्री प्लस में वन, सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, twenty one is the correct answer. क्या आ जाएगा आपका, twenty one is the correct answer. इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा second. Next, chelate effect. Chelate effect में एंथैल्पी का कोई प्रो, अ, कोई ज्यादा चेंज नहीं होती भाई। चिलेट इफेक्ट में रिंग बनती है और रिंग बनने से एंट्रोपी चेंज होती है, और मेन जो रीजन होता है that is predominantly यहाँ पे एंट्रोपी चेंज बड़ा फैक्टर होता है, एंथैल्पी चेंज कोई बड़ा फैक्टर नहीं होता है, ठीक है। So second is the correct answer. इसमें कुछ ज्यादा एक्सप्लेन नहीं कर सकते। चिलेट इफेक्ट में आपको पता होगा ऐसे मोनो, ऐसे बाई, अ, पॉलीडेंटेट लिगेंड जो किसी मेटल के साथ रिंग की फॉर्मेशन कर लेते हैं, वहां पे एंट्रोपी डिक्रीज कर जाती है, जिसकी वजह से आपका वहां पे chelate effect predominantly entropy change.
लोएस्ट एनर्जी टर्म बताइए डी सिक्स के लिए, डी सिक्स टर्म। तो भाई जब भी डी सिक्स इस तरीके से बोले तो आपको यही कहानी बनानी है नॉर्मल। यहाँ पे हाई स्पिन लो स्पिन कुछ बोला नहीं है। एक दो तीन चार पाँच, पाँच ये यहाँ नहीं होता, पाँच ही ऑर्बिटल होंगे, और एक छः, तो ये प्लस टू, ये plus one, zero, minus one, minus two, यहाँ पे चार और एक पाँच, पाँच में से तीन गए, एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो, एल की वैल्यू दो। स्पिन क्वांटम नंबर कितना दो, क्योंकि चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। स्पिन मल्टीप्लिसिटी कितनी पाँच, स्पिन मल्टीप्लिसिटी पाँच एक ही ऑप्शन में दिख रही है। एल की वैल्यू टू किसके लिए होती है, डी के लिए, एंड स्पिन मल्टीप्लिसिटी पाँच आ गई। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा सेकंड, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा सेकंड। ये देखिए वही कॉम्प्लेक्स आ गया आपका क्रोमियम, ये मैंने आपको पहले भी बताया था भाई। जो रूबी का अगर आपको थोड़ा बहुत ध्यान हो कि जो आपका, अ, रूबी का रेड कलर होता है वो किसकी वजह से होता है, तो वहां पे भी मैंने यही बोला था कि वहां पे आपको डीडी, अ, वहां पे आपको डीडी ट्रांजिशंस देखने को मिलते हैं, और वो डीडी ट्रांजिशन कहां से कहां बताए थे, ईजी से ए टू जी में फॉस्फोरोसेंस देखने को मिलता है। सेम वही कहानी यहाँ पे, कॉम्प्लेक्स दिस, ये आपका क्रोमियम प्लस थ्री का केस है, डी थ्री का केस है, टू होल ट्रांजिशन का केस है, है ना, यहाँ पे ये रहा। तो ये स-, अ, shows red phosphorescence due to the transition EG से आपका ये एमिशंस वाला होता भाई, ये मैंने आपको रूबी के केस में भी बताया था, सेम वही कहानी होती है, जो रूबी के केस वाली कहानी होती है ना, सेम वही कहानी यहाँ पे भी होती है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा थ्री, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा थ्री, थ्री इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। रूबी के केस में जो था वैसा ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ईजी से जब आप फॉर ईजी में यह एमिशन होता है और एमिशन से इसकी फॉस्फोरोसेंस होती है। ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन कहाँ पे देखने को मिलता है, जहां पे टी टू जी अनसिमेट्रिकल हो। इसमें अगर आप देखेंगे टी टू जी सिमेट्रिकल है, क्योंकि ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, T two G six E G three. इसमें देखेंगे तो यहाँ पे भी टी टू जी सिमेट्रिकल है एंड ई जी आपका अनसिमेट्रिकल, ई जी भी सिमेट्रिकल है। कोबाल्ट प्लस टू की जब बात करते हैं तो यहाँ पे होता है आपका कोबाल्ट प्लस टू, तो पहले आप यहाँ पे ये हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स है छः पाँच भरे, उसके बाद छः सात सात यहाँ पे आएंगे और आपका पाँच दो यहाँ पे भरो और पाँच यहाँ पे भरो, दो यहाँ पे पाँच। टी टू जी अनसिमेट्रिकल आ गया। अगर टी टू जी अनसिमेट्रिकल आ गया तो यही आपका क्या शो करेगा, ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन। डी थ्री में भी टी टू जी सिमेट्रिकल होता है, सो ये आंसर हमारा नहीं होगा। नेक्स्ट ये देखिए, अभी, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको एक फॉर्मूले के हिसाब से ये क्वेश्चन करवाया था, वो सेम क्वेश्चन ये है, सेम क्वेश्चन ये है। At room temperature, magnetic moment of the monomeric copper plus two complex is greater than one point seven three से ज्यादा होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री से ज्यादा होती है। तो बताइए ये हम किस फार्मूला से निकालते हैं, तो ये हम निकालते हैं इस फार्मूले से, mu effective is equal to mu spin only one minus alpha lambda और डिवाइड बाई डेल्टा। अच्छा, तो वहां पे भाई वो मिस्टेक कर रहा था, फिर मैं इसको एक बार आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा उस क्वेश्चन को भी, उस क्वेश्चन में जो मैंने आपको बताई ना कि मैग्नेटिक मोमेंट इतनी होती है, एक और क्वेश्चन, यस, यहाँ पे भी तो कॉपर प्लस टू ही था, तो मैंने कहा कि इसके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, मैं अभी अगर आपको निकाल के बताऊं तो यह आएगा आपका, देखो N into N plus, N into N plus two, तो ये रूट थ्री आता है। रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है भाई, एग्जैक्ट अभी देख लेते हैं। मेरे पास यहाँ पे साइंटिफिक कैलकुलेटर अवेलेबल है, तो ये थ्री लिया और रूट थ्री, रूट थ्री की वैल्यू वन पॉइंट सेवन थ्री होती है। स्टूडेंट इस क्वेश्चन को आप जरूर कैलकुलेशन मिस्टेक हुई हमारी, तो यहाँ पे जो स्पिन ओनली वैल्यू आती है ना वो कितनी आती है आपका वन पॉइंट सेवन थ्री आती है, वन पॉइंट सेवन थ्री। तो वन पॉइंट सेवन थ्री में ना ये आंसर होगा ना ये आंसर होगा, या ये आंसर होगा या ये आंसर होगा, ठीक है, इन दोनों में से आंसर आएगा भाई, इन दोनों में से आपका आंसर आएगा। इसको एक बार क्रॉस चेक कर लेना, ठीक है, मैं अभी कर लेता हूँ भाई इसका क्रॉस चेक, क्या क्या फंडा बनता है इसका। इसकी कैलकुलेशन वगैरह मैंने यहाँ पे सोल्व करके देखी तो थी, एग्जैक्ट यहाँ पे क्या आएगी, गलत बताने से अच्छा तो यही है ना आपको यहाँ पे टू, ठीक है, या आप इसको करके देख लीजिएगा भाई एक बार। यहाँ पे हमने ये निकाला था ना, तो अगर मैं इसको बिल्कुल वेरीफाई ही कर देता हूँ भाई, अभी इसका वेरिफिकेशन मैं कर लेता हूँ यहाँ पे कि क्या बनना चाहिए। जून सत्रह का क्वेश्चन है ना ये भाई, कई बार एक दो क्वेश्चन में मिस्टेक हो जाती है, उनको मैं बाद की वीडियोस में क्लियर कर देता हूँ। इस चीज़ को आप जरूर नोट करें, आप सारे पार्ट देखेंगे ना, अगर एक दो क्वेश्चन बाई मिस्टेक कभी हो जाता है तो वो मैं करेक्ट कर देता हूँ। कोशिश तो यही करता हूँ कि सही बता दें आपको, कोई दिक्कत आई ना आपको। मैग्नेटिज्म से रिलेटेड ये क्वेश्चन था, जून सत्रह में ये पूछा था, मैग्नेटिज्म से रिलेटेड, यस, ये राजी क्वेश्चन नंबर है ये आपका ए, ठीक है। यार इन्होंने तो ए आंसर दिया हुआ भाई, इन्होंने तो ए आंसर दिया हुआ है, ए तो कहीं से भी पॉसिबल नहीं है, ए तो हो ही नहीं सकता, ए नहीं हो सकता भाई। एक बार फिर से मैं दोबारा से चेक कर लेता हूँ भाई, एक और मेरे पास अवेलेबल है, जून सत्रह का क्वेश्चन है, यहाँ पे भाई वेरीफाई करना पड़ेगा एक बार, रुको। ये आएगा भाई इसका करेक्ट आंसर आएगा आपका बी, ये बिल्कुल सही है।
बी आएगा, ये डी भी नहीं आएगा इसका, मुझे इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही थी मुझे भाई इसमें ना सारा हम, हमारा डाटा सही था, हमने जो मिस्टेक पहले तो यही मिस्टेक कर ली थी कि स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट 1.83 मान ली थी, ये मिस्टेक नहीं करते तो कैलकुलेशन देखो जो यहाँ पे कैलकुलेशन की है मैंने सारी जगह ये मान लिया, ये मान के कैलकुलेशन मत करना, 1.73 मान के करना, क्योंकि एग्जैक्ट रूट थ्री की वैल्यू 1.73 होती है, है ना। अगर ये मान के करेंगे, देखो अब मैं एग्जैक्ट कर देता हूँ यहाँ पे, ये तो निकाल ही रखा है ना हमने, हम्म, ये रहा 1.07 की मल्टीप्लाई कर देनी किस कितने से, 1.73 से, 1.85 आ रहा है, यानी कि ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है भाई, बी आएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। तो भाई देखो कई बार है ना अपने को लगता है ऐसा, तो आपको एक बार प्रैक्टिस करके देख लेनी चाहिए। मैंने यहाँ पे जल्दबाजी में क्या किया कि 1.81 मान ली, हालाँकि जब आपका स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट कैसे निकालते हैं, फॉर्मूला क्या होता है, N into N plus two, unpaired electron कितना था यहाँ पे एक, तो एक इंटू में तीन करोगे तो रूट थ्री, और रूट थ्री की वैल्यू 1.73 होती है। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा बी, कंफर्म है, ठीक है। और मैं किस क्वेश्चन में आपको बोल रहा था कि ऑब्जेक्शन हो सकता है, और किसी क्वेश्चन में मैंने बोला था कि आपको ऐसा कुछ, और लगभग सारे यहाँ पे भाई मैंने करेक्ट ही एक्सप्लेन किए हैं, ठीक है। अगर कोई क्वेश्चन बाद में मुझे लगता है कि ये रॉन्ग हो गया, या तो मैं कमेंट बॉक्स में पिन करता हूँ उसको, या तो मैं कमेंट बॉक्स में पिन करूंगा, या फिर मैं उसको नेक्स्ट पार्ट में जरूर एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो यह था जी हमारा पार्ट नंबर 3। ऐसे जैसे प्रीवियस ईयर ये करवाए हैं मैंने नेट के, ऐसे गेट के कंप्लीट है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के, आईआईटी जैम के भी कंप्लीट है इस चैनल के ऊपर, ठीक है। वो भी आप देख लीजिएगा, आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी और आपको एक पूरा क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के क्वेश्चंस का, ठीक है। तो ये हमारा पार्ट 3 है, अभी पार्ट 4 पार्ट 5 भी आएगा, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा अभी तो 16 पे ही पहुंचे हैं, तो मैं जून 11 तक के सारे क्वेश्चन आपको करवाऊंगा, जून 11 तक के सारे क्वेश्चन करवाऊंगा कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के। होप कि ये वीडियोज आपको अच्छे लग रहे होंगे। वीडियोज अच्छे लग रहे हैं तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और ज़्यादा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और भाई अगर आपको ये वीडियोज ये कंटेंट अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। तो अभी के लिए इतना ही, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।